राजनीती से जुड़ी एक ऐसी शखसियत जिनका सवर्दस्त जनाधार है 36 गड़ सरकार में कई एहम मंत्रालेयों का जिम्मा महम्मद अकबर के पास है वन, परिवहन, विधी जैसे एहम प्रभार संभालने वाले महम्मद अकबर विरोधियों पर तीखे प्रहार के लिए जाने जाते हैं 26 अगस्त 1956 को राइपुर में जन्मे महम्मद अकबर ने छात्र राजनीती से सियासी पारी का आघास किया कॉंग्रिस के जिला संगटन सम्हालने के बाद महम्मद अकबर पहली बार 1998 में विधान सभा पहुँचे महम्मद अकबर की लोगप्रियता का पैमाना चुनावी जीत में जलगता है स्वागत कीजिए 36 गड़ के मैन इन अक्शन मिनिस्टर महम्मद अकबर का स्वागत है आपका अकबर साब जी थैंक यू पहले तो यह बताईए आपको महम्मद अकबर कहें या ओनलाइन अकबर कहें आज कल सुनाएं आप ओनलाइन अकबर के नाम से जाने जाते हैं जो भी कहें दोनों चलेगा ये ये वाला अवतार क्या आपने जानबूच के या सोच समझ के अपनाया ओनलाइन अकबर वाला देखिए ओनलाइन वाला जो सिस्टम है मेरे भी पास परिवान विभाग है और परिवान विभाग में मैनुवली जो काम होते थे उसमें हमको ऐसा लगा सरकार बनने के बाद कि इसमें काफी कटनाई है तो पूरा सिस्टम ऑनलाइन किया गया परिवान विभाग में और इसके कारण जैसे लाइसंस बनाना है या रेजिस्टेशन बुक का है सारी चीजें टेक्स बटाना है परमिट के लिए ऑनलाइन आविदन सारी चीजें ऑनलाइन सिस्टम करने के बाद कुछ लोग कहने लग गए लेकिन नाम तो वही है मुहमद अकबर ये जब ऑनलाइन करने का चैलेंज आया था तब आपको लगा था कि चतिसगड का सिस्टम जो है उसमें ये कर पाएंगे क्योंकि इससे पहले जो कहानियां होती थी जब सिस्टम ऑनलाइन नहीं था तो बहुत मुश्किलात थे लोगों के लिए भी और सिस्टम ना चलने के वज़े से स्टेट की सिस्टम स्टेट की एकॉनमी के लिए भी मुश्किल था देखे, आनलाइन सिस्टम के लिए लिए हम लोग पहले राज्य हमारा नहीं था, लेकिन दिल्ली में या बाकी जो बड़े राज्ये हैं, विक्सित राज्ये हैं, तो उनको देखने के बाद ऐसा लगा कि भाई, हमको ये सिस्टम एड़ाउट करना चाहिए, और ये सिस्टम पिट आउट करने के बाद जब इसकी शुरुवात हुई तो शुरुवात करने के बाद इसके परिणाम ऐसा दिखा कि जो मैनुवल सिस्टम है उसमें गैब बहुत ज़ादा है कई बार पर्मिट नहीं लेने से इसमें जुरुवाने की राशी बहुत अधिक होती है तो कुछ फाइलों के गाइब होने की भी शिकायत थी इन सब चीजों को हटाते हुए आउनलाइन सिस्टम किये फिर वन टाइम सेट क्या ये सिस्टम अडॉप्ट हो चुका है क्योंकि अभी भी हमने कुछ जनता से बात की कुछ लोग अभी भी थोड़ी कंप्लेंस है कि निजी ऑपरेटर्स की मनमानी अभी भी चल रही है देखिए परिवहान पहला राज्य है पूरे देश का आप पता कर लेंगे हमने पर आइसन्स और रेजिस्ट्रेशन ये ओनलाइन जब आप आविधन करेंगे तो ये दोनों ही चीजें भाई पोस्ट आपके घर में पहुंच जाएगा आपको जाने की जरुवत नहीं है अब तक 20 लाग से अधिक लोगों को ये सब दिया जा चुका है इसको चालू करने एक कुछ लोगों का ऐसा भी मानना है कि अगर सब कुछ ऑनलाइन करने के पीछे कोई पड़ा हुआ है तो वो तो मोधी सरकार है तो क्रेडिट वो सब कुछ अगर ऑनलाइन हो रहा है तो उसका बीजेप को मोधी सरकार को देते हैं ऐसी मान सकता है देखिए यहाँ पर 15 साल तक तो सरकार बीजेपी की थी तो उनको देखे उनको कर लेना था नहीं किये तो उनको हम इने एडाउट कर लिये जो जनता के हित्मे हैं चाहे वो केंद्र कहो राज्य कहो एडाउट करना चाहिए यह जो डिजिटल इंडिया का स्लोगन है वो आपके डिपार्टमेंट से साकार हो रहा है तो पबलिक क्रेडिट आपको देती है या फिर बोलती है नहीं तो मोधी जी नहीं करवाया है देखिए राज सरकार में 36 गड़ की सरकार में जितना भी जो भी काम हो रहा है वो क्रेडिट मानि हुपेज बगेल जी को देती है और उन्हीं को और मैं ऐसा समझता हूं कि ये क्रेडिट उनको मिलना भी चाहिए आपने बगेल साब के नाम लिया तो कहते हैं कि आप और कई औ और मंत्री खास तोर पे भगेल साब के बिलकुल ऐसे लेटनेंट बने हुए हैं कि हर चीज का क्रेडिट उनको देकर अपनी पोजिशन सेक्योर की हुई आपने देखिए ऐसा नहीं है ये सचाई है जो काम करेगा आज 36 गड़ में आपने देखा होगा नाम भी पहली बार आप सुने होंगे भरोसे का संविलन, संविलन राजनितिक होते हैं लेकिन भरोसे का संविलन आपने नहीं सुना होगा लेकिन 36 गड़ में अलग-अलग संभाग इस तर में भरोसे का संविलन चल रहा है और भरोसे का संविलन बुलाने की ताकत वही रखता है जिसने भरोसे लाएक काम या काम की वज़े से या फिर अकेले मुस्लिम MLA होने के चलते भी देखिए सवाल अकेले मुस्लिम MLA होने के चलते वाली बात नहीं है एक बात आपको मैं बता दूँ मैं चुनाव लड़ता हूं कमर्धा विधान सभा से 15 साल के मुख्यमंत्री डक्टर रमन सिंग मेरे वोटर हैं वो कमर्धा उनका निवास है वो हर चुनाव में वोट डालने भी आते हैं अब किसको देते हैं वो मैं ने जानता लेकिन मैं वहीं से चुनाव लड़ता हूं और मैं वहाँ पे 29-39 लोग कमर्धा में अब पूरा यदि मिलाएंगे तो लगभग 5000 मुस्लिम ह मैं 60,000 वोट से चुनाव जीता हूं तो मैं इसका स्रेक कमर्धा की जनता को देता हूं क्योंकि वह वहाँ पे इस तरीके का कोई बात नहीं है और वह हमेशा उसको स्विकार करते हैं अच्छा आप पब्लिक ली भी ये कहते हैं कि आप शिव भक्त हैं तो इसको लेकर आपको कभी कम्यूनिटी से कभी नराजगी नहीं जहलनी पड़ी देखे सब को लेकर चलने में कोई बुराई है नहीं और यदि मैं सब को लेकर चल रहा हूं मैं सभी धर्मों का सम्मान कर रहा हूं तो अपने धर्म का भी सम्मान कर रहा हूं साथ में तो मेरे से नराजगी क्यों होगी सब को लेकर चलना ही सही काम है आपने कहा कि सभी धर्मों का आप सम्मान करते हैं लेकिन धर्मांतर जैसे मुद्दे को लेकर कभी कभी विपक्ष लगातार जो है सवाल खड़े करता है खासकर सरकार पर देखिए मैं सभी धर्मों के समान करता हूँ और विवादीत विशाय में उत्ता नहीं देता इसलिए कुछ नहीं बोलूँगा आप बच रहे धर्मांतरण के साथ सब लव जिहाद भी एक शब्द है जो इसमत बहुत जादा प्रचलन में है आपको क्यों लगता है यह विशव विवादीत विशाय वो तो है वो सच्चाई है अब मैं उधर जाना नहीं चाहता आप सरकार के बारे में एक हजार कोश्चन करें कोई दिकत नहीं है अजब पब्लिक में जवाब जाते हैं तो पब्लिक आपसे यह सवाल नहीं करती कि आजकल यह चल रहा है यह चल रहा है आप इस पे बोलते नहीं है आप सिर्फ काम पर बात करते हैं तो उन चीजों का जवाब देना, आपको नहीं लगता कि पब्लिक को जवाब नहीं देंगे, तो चवी पे असर पड़ेगा? कभी नहीं पूचती पब्लिक, कुछ भी चल रहा है के बारे में कोई बात नहीं होती, आज कल पब्लिक को भी मतलब यह है कि भाई, राजय सरकार का का आज ठीक चल रहा है कि नहीं चल रहा है, और आर्थिक उन्नती के लिए जिस तरीके से 36 गड़ की सरकार ने काम किया है, मै ने भरोसा है कि आप काम करके देंगे, जी बिलकुल, ले मुम्किन कैसे हो आई, देखिए मैं पहली बार 1999 में विधायक बना, उस समय मानी अजी जोगी जी मुख मंत्री थे, मेरा विभाग था अटेश्ट तो सी एम, जोगी जी के बारे में आप सभी को मालूम है कि बहुत तरीके से किस काम को कैसे कराना है, अटेश्ट तो सी एम होने के करण बहुत कुछ सीखने का उसर मिला, और उसके बाद से बहुत सी योजनाये हैं जिसके बारे में लोगों को मालूम नहीं होती, कि कहां से कौन सा काम हो सकता है, उन बारिक्यों को पकड़के अधिक से धिक काम होना चाहिए, अब एक बात और भी होती है, कि जनता की तरफ से मालो दस काम बताये गया, कभी एक हुआ, कभी दो हुआ, कभी दस हो गया, कभी एक भी नहीं हुआ, लेकिन यदि कोई आपके पास आये, तो आप कम से कम प्रेम पूरवक बात करिए, समान से बात करिए, बैठने के लिए बोल दीजिए, उसको लगना चाहिए, कि मेरे लिए प्रयास इमानदारी से किया, भले मेरा काम नहीं हुआ, तो इसको यदि हम पालन करेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। के बारे में जो विचार रखती है, उसके बारे मैं बता देता हूँ, यहाँ पे 36 गड़ में एलिफेंट रिजर्व, तीन, सेमर सोत, बादल खोल, तमोर पिंगला, ये तीन एलिफेंट रिजर्व थे, उसके बाद 2008 में भारव सरकार से सैध्धान्तिक सहमती मिली, लेमरू किलोमीटर, 2008 से लेकि 2018, 10 साल तक सैध्धान्तिक सहमती मिलने के बाद भी इसका नोटिफिकेशन नहीं किया गया, कारण ये था कि उसके पूरा नीचे कोहिले की खदाने हैं, और ततकालिन सरकार कोहिले की खदानों को छोड़ना नी चाहती थी, लेकिन कांग्रिस की सरकार पनने के बाद, 452 वर किलोमीटर का हमने दुबारा सर्वे कराया, और हमको ये लगा कि हातेओं के लिए यह जो जलवायू है, और जो परिस्तिदिया हातेओं की अनुकूल है, तो सर्वे करनने के बाद हमने उसको पढ़ा कर 452 से 1.1995 वर किलोमीटर किया, और 49 कोहिले की ख रखने वाला आइडिया था वो नहीं आया तो उसके आगे का प्लैन किया है फिर यह जो धान बाहर रखने वाला हमारा आइडिया था जिस समय यह प्रारम किया गया तो हम लोग नहीं यह कहा कि यह प्रयोग है यह सफल भी हो सकता है यह असफल भी हो सकता है फिर जब हातियों को दल जाता है तो घरों को तोड़ कर धान बाहर निकाल के और उनको खाते हैं लेकिन जिस समय हमने खुद उनको सामने रख दिये तो जब दल आया उनको लगा कि अब तक तो निकाल के खाना पड़ता था क्योंकि वो वेरी इंटेलिजेंट एनिमल उनको कहा जाता है वो उन् चुनाव में कौन सा प्रयोग भूने वाला है यह पूरे पांच साल में प्रयोग ही चला है इसके पहले हमने 25 और परती कुंटल के हिसाब से पिछले चुनाव में 2018 के पहले कहा था कि 25 और परती कुंटल धान खरीदी हम करेंगे फुरे देश में कहीं दर नहीं है अब 2019 में जो धान खरीदी हुई उसका सीधे चेक 25 और परती कुंटल में दिया गया उसके बाद जब 2020 में धान खरीदी की नवबत आई तो भारत सरगार से चिठ्ठी आई यदि समर्थन मूल से अधिक आप कीमत देंगे तो हम आपका जो सेंटरल पूल में चावल जमा होता है वो न जाए किये कि हमारा वाइदा कांग्रेस का 25 और परती गुंटल है और भारत सरकार के तरफ से अलंगा है लेकिन हमको तो देना है तब हमने नई योजना बनाई राजियो गांधी किसान निया योजना 9000 और परती एकड़ के हिसाब से खरीदते समय समर्थन मूल से चेक 3-4 चार दिनों के भीतर बाद में 9000 रुपया परती एकड़ जब आप अंतर की राशी 2500 को जब मिलान करेंगे तो 2500 रुपया पूरा होता है अब ये चार किस्तों में हम देते हैं पहला देते हैं 21 मई को दूसरा 20 अगस्त राजियो जी के जनम दिवस पर तीसरा हम देते हैं एक 25 रुपया के हिसाब से लगतार भुक्तान कर रहा है अब आपको पूरा भरोसा है कि सरकार वापिस आएगी विल्कुल वजा काम भरोसा का सम्मिलन किसलिया है आपने लगतार अपने उपलब्धियां तो गिनवा दी और कई ऐसी स्कीम जे तो गेम चेंजर साबित हो सकती है कोई कभी महसूस हो रहे है या आपको कि अभी किसी एक शेत्र में आपको जोर देनी के ज़रूरत है आपके अपने डिपार्टमेंट में देखिए ऐसा है कि किसानों के लिए तो राजियो गांधी किसान नियाई योजना हो गया जिनके पास जमीन है उनका ये योजना अब 36 गड़ पहला राज है जिनके पास कोई जमीन नहीं है जिनके पास कोई जमीन नहीं है राजियो गांधी ग्रामिंट कृसी मजदूर नि भारा 6,000 उपिया खातेदार किसानों को दिया जाता है और छतिजगड़ की सरकार जो खाता जिसके पास एक डिस्मिल जमीन नहीं है उनको 7,000 दिया जाता है किसानों के लिए राजु गांधी न्यायययोजना किसान न्यायययोजना उसमें भरबूर पैसा मिल रहा है लेकिन ज खेती हर मजदूर दूसरे के खेतों में काम करते हैं अकेला 36 गर सरकार है जिसके पास यह उजना है अकबर साब धारा प्रवा सारी योजना है सारे प्रेयोग आपने गिना दिये क्योंकि जून चल रहा है इलेक्शन का जब समय आता है तो फिर वही धर्मांतरण वही धर्म व मतब जब चुनाव आएंगे तब भी नहीं देंगे अब चुनाव में वह और अब लगाएंगे तब भी जवाब नहीं देंगे नई बिलकुल नहीं पेशली बार जब आप ने चुनाव लड़ा तो और जो नतीजह आ है उससे साब था कि जनता ने वोट दिया कि बीजेप कि सरकार ने काम किया है और काम के भरोसे आप कौन सा ऐसा वर्ग है जिसके लिए कोई काम नहीं है पहुन ये दो लाग करोड किसानों के और आम जनों के जेब में डालने का काम 36 गर सरकार ने किया है करोना काल में जब पूरे देश में मंदी थी चमवन हजार तो खाली मोटर स यहां की इस्टिती आर्थिक रूप से यदि खेतों में किसानों के खाते में पैसा जाएगा तो इसका असर मार्केट में भी होता है यदि पैसा जाएगा तो मकान भी मनेगा मोटर गाड़ी खरीदे जाएंगे और उसके बाद अलग अलग शादी विया होगा तो यह पूरा और यह पैसा कहा जाएगा तो मार्केट में जाएगा जब मार्केट में जाएगा तो आर्थिक इस्टिती ऊपर आएगा तो सारे वर्क के लिए है इसलिए मैं ऐसा समझता हूं कि कांग्रेस को चिंता करने की जरुवत नहीं है और कांग्रेस ने नारा भी दे दिया है इस पार 75 पार और मुक्य मंत्री अगली बार भी भुपेश बगेली होंगे उनी के निर्थित में चुना होगा मैं तो खुल के बोल रहा हूं उनी के निर्थित में चुना होगा अच्छा अक्बर साब क्या क्या काम हो गए वो तो आपने बता दिया जनता को हग किये जानने का भी है क्या क्या काम नहीं हुए 2018 में 36 का अकड़ा आपने रखा था 36 लक्ष रखे थे पूरे कौन-कौन से नहीं हुए देखिए 36 में से चार या पांच को मैं कह सकता हूं कि पूरा नहीं हुआ और बाकी के लगभग वाइदे हम लोगों ने पूरे कर दिये और जनता की उमीदों पर ये सरकार एकदम खरी उतरी है और आने वाले समय में जनता कासिरवाद कांग्रेस पार्टी को फिर मिलेगा ये मेरा विश्वास है क्योंकि ये जो हम चेहरे वाला सवाल इसलिए पूछ रहे हैं आप भी जानते हैं देखिए इस तरीकी के कोई बात नहीं चतित गड़ में जो कांग्रेस का नेतित तो है भुपेज बगेल जी के नेतित में चुनाव होगा और यदि इस प्रकार का किसी को कोई विवाद की स्थितित पन होगी कोई पहली बार और नहीं बात नहीं है ये कांग्रेस में चलता रहता है और उनकी ताकत है और वो इस सफ चीजों को समय लेते हैं यहां भी होगा आपने राहुल जी को नहीं बोला कि चतितिस गड़ नहीं आई भारण जुड़ो यात्रह जो रूट निर्धारित है वो 20 से हट के कहीं कहीं कैसे जा सकते हैं वो तो रूट निर्धारित है ना निर्धारित था और उस रूट में गए हैं और सफल भी हुए हैं जब दुबारा फिर से ही रूट निर्धारीत होगा, तो हम लोग कोशिस करेंगे कि यहां से भी जाएं। उसका असर आपको यहां होता दिखता है चुनावों में, बारजुड़ों। बिल्कुल होगा। और असर तो आप देख लिए करनाटक में। और उसका 2024 के लोग सभा चुनाव में? 24 को टाइम है। क्योंकि पिछली बार यहां पर विधान सभा जीतने के बाद भी लोग सभा में वो सीटें नहीं आई जैसी उम्मीद थी। भुलवामा। तो आखर में फिर सबसे बड़ी चुनाव थी आपके लिए क्या हुई? देखिए ऐसा है कि जनता के बीज में जाके जो काम करें उसको बहुत ज्यादा चुनाव के रिजल्ट के बारे में सोचना नहीं चाहिए। काम लगातार होना चाहिए। और जो आम जनता से यदी आपने चुनाव में कोई वाइदे किये। अब सत्पर्तिसद वाइदे पूरे हो जाते हैं ये आप भी जानते हैं कभी नहीं होता। लेकिन उनको लगना चाहिए कि अधिकांस हमारा मांग पूरा हो गया। अब केंद्र सरकार के तरफ ही दी आप जाएंगे तो हमेशा सवाल उड़ता है कि खाते में 15 लाकव तक नहीं आया। दो करोड लोगों को रोजगार नहीं मिला। सव दिन में महंगाई कम नहीं हुई। और किसानों की आये दो गुनाव। तो यह तो सब नाराही था ना। या उनके घोषना पत्र में और अपने हर भासन में यह लोग भोलते गए। को तो पुरा नहीं हुआ। तो जब हमसे यह कोई पूछेगा कि तुमारा जी यह चार मांग पूरा नहीं हुआ तो हम उसको आड़ गिनाएंगे। राज़ कभी चार गिनाएंगे कि हर आदिवासी परिवार को गाय देने की बात हुई थी। सभी बेरुजगारे लोगों को भत्ता देने की बात हुई थी। पांच हार्स पावर बिजली का पंप फिरी देने की बात हुई थी। 270 धान का बोनस नेने की बाद ही थी तो चार राजय का गिनाओ चार केंद्र का गिनाओ चार अपना बचा लो जैसा आपने कहा था कि आपने आपको शिवबग तो बताया ही था और आखिर में आपने एक तरह से गीता का ग्यान भी दे दिया कि आपको बस काम करते रहना है बहुत बहुत चुक्रिया हमाई साथ यहां जोने के लिए अकपर साब अकपर अकपर